अस्सलाम वालेकुम। आज जो मैं आपको मिठाई बताने वाली हूँ ना, एकदम सिंपल एंड easy है और घर की चीज़ों से बनेगी। मैंने आठ बोन बोन के बिस्किट लिए, आप इसकी जगह कोई भी चॉकलेट या क्रीम वाले बिस्कुट ले सकते हो, ओरियो भी ले सकते हो। मिक्सर में क्रश कर लेना, उसमें एक से डेढ़ चम्मच डालना बटर, थोड़ा मैंने अलग रख दिया है, डेकोरेशन में मुझे ये पाउडर काम आएगा। तो मैंने आठ बिस्किट लिया है। फिर अच्छे से बाउल में आप इसको सेट कर लेना, जिसमें आपको आगे मिठाई सेट करने की हो तो वो बाउल में पहले से सेट कर लेना और फ्रिज में इसको आधे से एक घंटे के लिए रख देना। फिर क्रिस्टल चिली लेना, कौन से भी फ्लेवर के, मैंने स्ट्रॉबेरी फ्लेवर लिए, आपको जो भी पसंद हो लेना। मैंने आधा कप जो ये क्रिस्टल चिली लिए, उसमें एक कप पानी डाल के मैंने पकने के लिए रख दिया है। शुगर अच्छे से मेल्ट हो जाए क्रिस्टल चिली की और थोड़ा बैटर थिक होने लगे तब तक उसको पकाना और थोड़ा लाइटली रूम टेम्परेचर पर आए तो इसको अच्छे से जो हमने जो बिस्किट वाला मिक्सर था ना अच्छे से सेट हो गए उसके ऊपर डाल देना और वापस सेट करने के लिए रख देना। मैंने डेढ़ कप दूध लिया है पतीले में, इसमें तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है, चार चम्मच जितना शक्कर ली है और चार से पाँच चम्मच मिल्क पाउडर है, या फिर आप दस रुपये वाला जो छोटा मिल्क पाउडर का पैकेट आता है वो डाल सकते हो। फिर सबको अच्छे से मिक्स कर लेना, चुटकी जितना डालना नमक और अच्छे से मिक्स करके जब तक बैटर थिक होता है तब तक उसको पकाना, पर बीच में हिलाना ताकि वो कॉर्नफ्लोर की वजह से नीचे लग ना जाए, मतलब जल ना जाए। फिर वो थोड़ा रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने लगे तो इसके जो हमारा बाउल था क्रिस्टल चिली वाला उसको ऊपर डाल देना और उसके ऊपर डेकोरेशन के लिए जो हमने बिस्किट का पाउडर किया था वो डालना और स्ट्रॉबेरी भी डाल सकते हो या फिर क्रिस्टल जेली के छोटे छोटे टुकड़े करके भी डाल सकते हो। आप देख सकते हो लेयर हो गए। इसको चार पाँच घंटे के लिए फ्रिज में रखना और अच्छे से निकाल के सबको सर्व करना। कैसे लगे मीठा?